Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, अपोलो हॉस्पिटल पे हमारा स्विंग ट्रेड था। स्विंग ट्रेड कब का था? 26 मार्च, यानी मैं 25 को वीडियो अपलोड किया था। 26 मार्च में हमें इसमें काम करना है और ये ट्रेड स्विंग रहेगा, पोजीशन नहीं रहेगा। एंड हम लोग पहली बार अपने यूट्यूब चैनल के हिस्ट्री में, टेलीग्राम के हिस्ट्री में एसएल इस्तेमाल कर रहे हैं इक्विटी में स्विंग के लिए। ये भी मैं बताया था। मैं क्या बोला आपको, स्टॉक में एंट्री ले लो, चाहे वो उसका दूसरा दिन हो तीसरा दिन हो, स्टॉक अपने हाफ पॉइंट को रिकवर करेगा। क्यों रिकवर करेगा? क्योंकि मैं 15 मिनट में सेलिंग देख रहा हूं एंड वो सेलिंग का लेवल आपको यहाँ पे एक जोन है जो स्टॉक कवर करके ही ऊपर जाएगा, जिसका प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है। कहाँ पे? यहाँ पे देखो, यहाँ पे है 6199 पे। अगर 6199 का लेवल ब्रेक करते हुए पोजीशन ऑन सेलिंग इंडिकेट कर रहा है तो निकलेंगे। लेवल ब्रेक किया निकलेंगे। अगर ये लेवल ब्रेक नहीं किया होल्ड करेंगे, हमारे टारगेट लगेंगे। तो यहाँ पे अगर आप क्लियरली देखो, उसके दूसरे दिन गया 6455, ठीक है। उसके दूसरे उसी दिन उसी दिन हम लोगों को 6344 सेलिंग में मिला। उसके बाद स्टॉक गया 62, कहाँ गया स्टॉक 6225, यहाँ पे हमारा पोजीशन बना क्योंकि ये था हमारा पोजीशन। उसके बाद रिट्रेस करते हुए स्टॉक यहाँ पे अभी 6418 पे रुका है। एंड दोस्तों ये भी याद रखो, स्टॉक का क्लोजिंग है 6356। आप मंडे लाइव मार्केट में इस स्टॉक में काम कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, फिर से काम कर सकते हैं। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे 30 मिनट्स का कैंडल चार्ट लगाऊं तो जो सेलिंग यहाँ पे दे रहा है, अगर 15 मिनट्स का लगाऊं तो रिकवरी पे है, रिकवरी पे है। तो अगर 4 आवर्स, अगर 1 आवर भी अगर हम लोग देखेंगे, पोजीशन ऑन सेलिंग पर इम्प्रॉपर बाइंग हो रहा है, जो स्टॉक को कंसिडर कर रहा है कि मैं वन आवर वन डे में बाइंग लेके जाऊंगा एंड ओवर सोल्ड नहीं हुआ, अप्रिसिएट हुआ है। इसका मतलब स्टॉक डायरेक्ट 6626 के लेवल तक भाग सकता है। तो बस मेरा सजेशन आपसे इतना है कि कल भी अगर यहाँ पे रेड कैंडल कहीं पर भी बना प्राइस में तो आप स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं दोस्तों। कुछ भी स्टॉक में पैनिक होने वाली बात नहीं है अंटिल हमारा 6199 का एसएल ना लगे। और मैं स्विंग देने के पीछे रीजन मेरा सिंपल है, रीजन सिंपल है, वन डे बाइंग है, स्टॉक प्रीवियस ब्रेकआउट का तो सपोर्ट है, रिसेंट ब्रेकडाउन लेवल का भी ब्रेकआउट बना है, राइट। अभी स्टॉक जो यहाँ पे ट्रेड चेंज कर रहा है, अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है, इसके मिनिमम सेलिंग जोन से ट्रेंड चेंज कर रहा है, मैक्सिमम सेलिंग जोन में जाने के लिए स्टॉक को मल्टीपल टाइम डिप्रिसिएशन देना पड़ेगा।
ठीक है, यहाँ पे देखो मल्टीपल टाइम डिप्रिसिएशन देना पड़ेगा। जो स्टॉक ओवर सोल्ड ही नहीं हुआ तो मल्टीपल डिप्रिसिएशन कैसे दे सकता है, इसीलिए मैं अपोलो में होल्ड करवा रहा हूँ एंड स्ट्रिक्टली मेंटेन करना स्टॉप लॉस 6199 पे। दोस्तों यही था मेरा एनालिसिस अपोलो स्टॉक को लेकर। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.